आज हम देखेंगे REHLI का किला। ये REHLI का किला अति प्राचीन किला है। ये किला बहुत ही बड़ा किला था, लेकिन देखरेख के अभाव में ये किला जीर्ण शीर्ण हो चुका है। अंदर से इसकी कई दीवारें टूट चुकी है, लेकिन जब आप इसको देखेंगे तो आप देखकर दंग रह जाएंगे कि इतनी बड़ी बड़ी इमारतें, इतनी बड़ी दीवारें और इतने बड़े बुर्ज, और यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा एक फांसी घर। और इतना बड़ा आप विशाल का ये गेट देख रहे हैं, ये द्वार देख रहे हैं, और यहाँ पर द्वारपाल के खड़े होने की जगह है। यहाँ पर चौकीदार, सैनिक, द्वारपाल भी खड़े होते थे। देखिए कितना ऊंचा और कितना विशाल ये REHLI का किला है। और आपको बता दें, ये REHLI नामक जगह madhya PRADESH के sagar जिला के अंदर आती है। madhya PRADESH के sagar जिला के अंदर ये REHLI नामक स्थान है। तो यहाँ पर ये विशालकाय आप किला देख रहे हैं, बहुत ही बड़ी बड़ी इसकी दीवारें हैं। काफी हिस्सा इसका टूट चुका है, जीर्ण शीर्ण हो चुका है, लेकिन देखने में मजे आ जाते हैं, आनंद आ जाते हैं। इतना प्यारा ये किला है। कई सारी इसकी डिजाइन है, कई वास्तुकला है, कई कलाकृतियां हैं जो आज के भवन में नहीं मिलती, वैसी डिजाइनें उस समय बना दी गई थी। तो साथियों, आप किले की सुंदरता, किले की बनावट भी देखते रहिए, कारीगर की कारीगरी भी देखते रहिए और साथ में सुनते रहिए इस किले के बारे में, इसके इतिहास के बारे में रहस्यमयी जानकारियां। ये भव्य विशाल किला सोनार और देहार नदी के किनारे बना हुआ है। सोनार और देहार नदी चंद्राकार नदी है और वहां पर एक प्राचीन सूर्य मंदिर भी है, जो कि madhya PRADESH का पहला ऐसा मंदिर है, ऐसा सूर्य मंदिर है जो कि कर्क रेखा पर स्थित है।
और आप यहाँ देख सकते हैं इस विशाल किले की दीवारें किस तरह से टूट गई है। आगे हम आपको दिखाएंगे ऐसी कई टूटी हुई दीवारें जो अभी टूटने भी वाली है, जीर्ण शीर्ण हो चुकी है। ऐसा लगता है अंदर जाएंगे तो देखेंगे कि दीवार अभी गिर जाएगी। ऐसी दुर्घटना वाली जगह पर हम अंदर घुस के आपके लिए वीडियो बनाकर लाए हैं।
यह किला ऊंचे चबूतरे पर बना हुआ है, ऊंचाई पर बना हुआ है और चौकोर आकार में बना हुआ है। इसकी डिजाइन आप देखेंगे तो पूरी चौकोर दिखाई देगी। थोड़ा सा और अंदर जाकर देखते हैं। देखिए ये अद्भुत डिजाइन है। आप बताइए यहाँ पर क्या होता होगा, ये किस काम का स्थान होगा, क्योंकि यहाँ पर बीच में दीवारें नहीं है, आसपास पिलर ही पिलर बने हुए हैं। और इसकी ऊंचाई आप देखिए, डबल मंजिल, दो इमारतें ये बनी हुई है यहाँ पर, लेकिन बीच में इसमें छत नहीं है। किस काम आता होगा ये स्थान? लेकिन ये अद्भुत किला आप देख रहे हैं घूम घूम के अंदर से।
इस किले में हमें देखने के लिए बादल महल दिखाई देगा, दीवाने आम दिखाई देगी, फांसी घर दिखाई देगा। ये बहुत ही प्यारी यहाँ पर जगह है और ये बता रहे हैं भाई साहब यहाँ पर कि इनके पिताजी 40 साल पहले यहाँ पर पढ़ाया करते थे, क्योंकि 40 साल पहले यहाँ पर स्कूल लगाया जाता था और ये भी पढ़ते थे, इनके पिताजी भी पढ़ते थे, कई लोग यहाँ पर पढ़े हैं। लेकिन अब ये जगह खंडहर हो चुकी है, वीरान हो चुकी है, क्योंकि ये सब कुछ टूटने लगा है। अब हम थोड़ा इस किले के बारे में जानते हैं, इसके रहस्य के बारे में जानते हैं कि इसको किसने बनवाया, कब बनवाया। तो REHLI के किले का निर्माण चौदहवीं शताब्दी में अहीरों के द्वारा करवाया गया था और REHLI नगर को अहीरों के द्वारा बसाया गया था। और इस REHLI किले के पास ही बहुत सारे ऐसे धार्मिक स्थल हैं जहां पर आप घूम सकते हैं, जैसे पंडरीनाथ का मंदिर, किले वाले दादा हनुमान जी का मंदिर, और इधर सामने नदी के पास आप देखेंगे तो सूर्य मंदिर, प्राचीन सूर्य मंदिर जो कि कर्क रेखा पर स्थित है, और शंकर भगवान का मंदिर। और आप देखेंगे यहाँ पर एक नया बना हुआ है अटल सेतु। वो अटल सेतु भी बहुत ही सुंदर है, देखने लायक है, लाजवाब है। इतना प्यारा अटल सेतु यहाँ पर बनाया गया है। दिन में तो अच्छा लगता ही है, लेकिन शाम के समय भी देखने योग्य रहता है, देखने लायक रहता है। इसी वहाँ पर लाइटिंग की गई है, इतना प्यारा बनाया गया है अटल सेतु। तो जैसा कि अहीरों के बाद में ये किला गोंड शासन, गोंड शासक, गोंड राजाओं के पास में चला गया, उनके अधीन चला गया। कई वर्षों तक गोंड राजाओं ने यहाँ पर राज किया। गोंड राजाओं के बाद में maharaja छत्रसाल के अधीन यह किला चला गया और कई वर्षों तक राज करने के बाद यह किला peshwa बाजीराव को दे दिया गया। peshwa बाजीराव ने इस किले को अपने अधीन रखा, इस किले पर शासन किया, REHLI पर शासन किया और peshwa के बाद में यहाँ पर बुंदेलों ने अपना शासन किया, बुंदेलों ने यहाँ पर राज किया। बुंदेलों का यहाँ पर कई वर्षों तक शासन रहा और बाद में जब अंग्रेज भारत में आए और भारत पर आक्रमण किया, भारत पर कब्जा किया, उस दौरान अंग्रेजों ने यहाँ पर भी अपना कब्जा कर लिया, बुंदेलों को हरा दिया। बुंदेलों को परास्त करने के बाद में अंग्रेज का ये ठिकाना भी हो गया था। तो REHLI के इस विशाल किले ने कई raja महाराजाओं को आते हुए देखा और जाते हुए देखा, कई की मृत्युएं भी देखी और कई को यहाँ पर पराजय, जय विजय होते हुए भी देखा। लेकिन ये किला आज भी ज्यों का त्यों खड़ा है। अच्छे अच्छे raja मिट्टी में मिल गए, लेकिन इस किले की अभी भी नींव यहीं पर गड़ी हुई है। बताया जाता है कि इस किले के अंदर एक रहस्यमयी गुप्त सुरंग भी है, पहले के राजा यहाँ से निकलने के लिए, आवागमन करने के लिए गुप्त सुरंग का उपयोग भी करते थे। और ये देखिए कितना बड़ा, कितना विशाल का ये बुर्ज है। इस बुर्ज पर सैनिक खड़े होते होंगे और आसपास से निगरानी करते होंगे, आक्रमणकारियों पर और शहर पर निगरानी करते होंगे। लेकिन इस किले के बुर्ज को भी आप देखिए किस तरह से ये टूट रहा है, बिल्कुल बिखर रहा है, अभी भी टिका हुआ है। ऊपर का हिस्सा इसका टूट कर नीचे गिर चुका है। कभी भी कभी भी ये किले का बुर्ज गिर सकता है, इसलिए यहाँ पर अगर आप आएँ तो सावधानी रखिए, दीवारों को ना छुएं और संभल कर रहें, भागने की मुद्रा में रहे, भागने की स्पीड बना कर रहें। कभी भी ये किले की दीवारें गिर सकती है, इसलिए सावधान जरूर रहें। साथियों, इस किले पर आना बहुत ही आसान है। sagar जिला से 40 किलोमीटर की दूरी पर ये बना हुआ है और रोड पर ही आपको मिल जाएगा। अटल सेतु भी यहाँ पर पास में आपको मिल जाएगा। साथियों, कुछ लोग बोलते हैं कि यहाँ पर आत्माएं भी भटकती है, और क्यों बोलते हैं? क्योंकि यहाँ पर फांसी घर भी बना हुआ है और जिन जिन लोगों को यहाँ पर फांसी दी गई थी, अकाल उनकी मृत्यु हुई थी, वो तड़प तड़प कर मरे थे, इसलिए उनकी आत्मा यहाँ पर भटकती है, ऐसा लोग यहाँ पर बोलते हैं। लेकिन हमें नहीं लगता, क्योंकि हम गए थे तो हमें कुछ यहाँ पर ऐसा महसूस नहीं हुआ, ऐसा फील नहीं हुआ। ये एक मनगढ़ंत डराने वाली बात है कि यहाँ पर अफवाह फैलाई जाती है कि भैया यहाँ पर ऐसा डरावनी आत्मा रहती है, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं हमें देखने के लिए मिला। लेकिन हाँ, अकेला व्यक्ति यहाँ पर आएगा तो वो ज़रूर डर जाएगा, क्योंकि ये क्षेत्र ऐसा है, इतना बड़ा है, इतना वीरान है कि देखने में डर लगता है। साथियों, यदि आप यहाँ पर आएंगे तो आप कितनी दूर हैं, उतनी दूर यहाँ पर आने का आपका समय लगेगा और यहाँ पर घूमने का आपका टाइम भी लगेगा, एक घंटा दो घंटा। लेकिन हम इस छोटे से वीडियो में पूरा किला आपको दिखा रहे हैं, उसकी दीवारें दिखा रहे हैं। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर ऊपर बनाया गया है एक टॉयलेट की सुविधा है। ये ऊपर आप देख रहे हैं, ये लेटरिन बनी हुई है, शौचालय बना हुआ है। यहाँ पर ऊपर एक शौचालय बना है। सोचिए आप, कल्पना देखिए कारीगर की, और यहाँ पर आर्टिस्ट जो थे, आर्किटेक्ट, उन्होंने किस तरह से बनाया गया था। ऊपर आपने देखा अभी, वीडियो को पीछे करके आप देख सकते हैं किस तरह से ऊपर टॉयलेट बना हुआ था। वहां से आप कल्पना कर सकते हैं कि किस तरह का आर्किटेक्ट रहा होगा, कि क्या उनकी सोच रही होगी कि इतनी ऊपर बिल्डिंग पर, इतनी ऊंचाई पर उन्होंने शौचालय बना दिया था। और अब हम आ चुके हैं बावड़ी के पास में, बावड़ी के ऊपर, और कहा जाता है कि इस बावड़ी का पानी कभी नहीं सूखता। तो चलिए देखते हैं, पास से देखते हैं इस बावड़ी को। और ये बावड़ी पूरी तरह से झाड़ियों से भरी हुई है। आसपास आप देखेंगे तो झाड़ियां ही झाड़ियां हैं, लेकिन ये झाड़ी इस बावड़ी को नहीं ढक पाई है। बावड़ी आपको स्पष्ट रूप से दिखाई दे रही है। और आपके लिए एक सामान्य सा, बहुत ही मामूली सा सवाल है कि आप बताइए कि बावड़ी का पानी क्यों नहीं सूखता।
ये बावड़ी का पानी हमेशा रहता है, क्यों नहीं सूखता, इसके बारे में आपको बताना है। और ये बावड़ी के ऊपर से हम देख रहे हैं ये REHLI शहर। आप भी दर्शन कीजिए REHLI शहर के इतनी ऊंचाई से। तो ज़्यादा ऊंचा तो नहीं है, क्योंकि किले के ऊपर अगर हम जाते तो आपको बहुत ज़्यादा यहाँ का एरिया कवर हो जाता, बहुत बड़ा क्षेत्र आपको देखने को मिलता REHLI शहर का। तो अब हम नीचे उतर रहे हैं। साथियों, सभी लोगों का यहाँ पर आना संभव नहीं है, क्योंकि सभी अपने अपने काम में व्यस्त रहते हैं। लेकिन हमारे चैनल के माध्यम से भारत का आप भ्रमण कर सकते हैं और भारत की ऐसी छुपी हुई धरोहर, भारत के छोटे-छोटे गांव से लेकर बड़े-बड़े शहरों के दृश्य, नज़ारे आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं, और वो भी जानकारी के साथ में घर बैठे ही आराम से, और वो भी 10-15 मिनट के अंदर। यदि आप घर से घूमने निकलेंगे तो आपका पैसा भी खर्च होगा और आपका समय भी खर्च होगा, तो आपका कीमती समय हम बचा रहे हैं। और इस वीडियो को आप देखिए घर बैठे ही। वीडियो अच्छा लग रहा होगा, जानकारी अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कीजिए। और क्या आपको अच्छा लगा इस किले में, कौन सी जानकारी अच्छी लगी, कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइए कमेंट करके। और कौन-कौन ये वीडियो देख रहा है sagar ज़िले से, REHLI से, और कौन-कौन ये वीडियो भारत के अलग-अलग कोने से देख रहा है, अपने शहर का नाम, अपने गांव का नाम कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिए, ताकि हमें पता लग सके कि हाँ, हमारा वीडियो भारत के कौन-कौन से कोने से देखा जा रहा है, ये वीडियो कहाँ तक पहुँच रहा है और कितना फ़ायदा आपको पहुँचाया है इस वीडियो ने। और यदि आप यहाँ पर आना चाहते हैं तो अवश्य आइए, क्योंकि इतनी सुंदरता, इतिहास, प्राचीन जगह आंखों से देखने की बात अलग ही है। जो आनंद आंखों से देखने पर आता है, जो फीलिंग, जो महसूस आप करते हैं, उसकी बात अलग ही है। लेकिन यदि आप नहीं आ सकते तो उसके लिए हमने ये वीडियो बनाया है, ताकि आप घर बैठे ही इतनी अच्छी अच्छी जगहों के दर्शन कर सकें। और ये देखिए, ये अब हम आ चुके हैं फांसी घर पर। यहाँ पर ऊपर फांसी दी जाती थी, जो मुजरिम होते थे, कैदी होते थे, गुनहगार होते थे, उन लोगों को यहाँ पर फांसी दी जाती थी। फांसी पर लटका कर उनको मार दिया जाता था। तो ये फांसी घर है, ये टूट चुका है, इस हालात में है, आप देख सकते हैं। और ये दादा तिवारी जी, इनका भी बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, क्योंकि इन्होंने कई सारी जानकारियां हमें दी है। ये एक तरह से लोकल गाइड के रूप में हमें बता रहे थे कि यहाँ पर ऐसा है, सुरंग है, ये फांसी घर है, और कई सारी जानकारियाँ इन्होंने हमें दी है। और हमारे साथ में थे उमेश गुप्ता जी, श्री उमेश गुप्ता जी, जो कि न्यायाधीश थे, पूर्व न्यायाधीश, तो उनका भी धन्यवाद, क्योंकि उनके साथ हम यहाँ पर आए थे। प्यारे साथियों, भारत की सुंदरता, भारत के छोटे-छोटे गांव से लेकर बड़े-बड़े शहरों की सुंदरता और खुफिया जानकारी, खुफिया रहस्यमय ऐसे स्थानों को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें और इस सुंदर सा दृश्य आप यहाँ पर देखिए इस भव्य किले का।
आप लोगों में से कौन यहाँ पर पहले आ चुका है? यदि आए हो तो अपना अनुभव अवश्य बताइए कि यहाँ पर आकर आपको कैसा लगा। और ये किले के द्वार का अंदर से दृश्य आप यहाँ पर देख रहे हैं। अब हम चलते हैं बाहर की ओर। बाहर हम देखेंगे यहाँ का प्रसिद्ध हनुमान जी का मंदिर, जिसको बोलते हैं किले वाले दादा। साथियों, पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में नई जगह पर नई जानकारी के साथ में।